Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज मैं देखिए आज आपके सामने मैं Tata motors लिमिटेड के बारे में बात करूंगा। भाई साहब अभी भी वक्त है शेयर के अंदर छः सौ अड़तालीस रुपये का इसका शेयर प्राइस चल रहा है। Tata motors के बारे में सभी को पता होगा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ के अंदर है ये, कार कार वगैरह ये बनाते हैं, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल्स के अंदर है, पोर्टफोलियो एक वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, कार हैं, बसेस हैं, ट्रक हैं, डिफेंस व्हीकल बनाते हैं ये। इनका ऑपरेशंस कहाँ कहाँ है? इंडिया के अंदर है, यूके में है, यूनाइटेड किंगडम, साउथ कोरिया में है, साउथ अफ्रीका में है, चाइना में है, ब्राज़ील में है, ऑस्ट्रिया एंड स्लोवाकिया। ये कुछ दिग्गज कंट्रीज़ हैं जहाँ पर जहाँ पर ये मैन्युफैक्चर वगैरह करते हैं। और जीएलआर ग्रुप इनका सबसे फेवरेट है, जीएलआर मतलब जगुआर एंड लैंड रोवर। तो देखिए यहाँ से इसके साथ साथ मार्केट कैप की बात करेंगे दो लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ का इनका मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करेंगे छः सौ अड़तालीस का है। हाई की बात करेंगे छः सौ अठहत्तर का लगाया, लो की बात करेंगे तीन सौ पचहत्तर का लगाया। कोई बड़ी बात नहीं है कि भाई साहब ये नेक्स्ट दिवाली तक इसका शेयर प्राइस हज़ार रुपये तक हो जाए। स्टॉक के पी की बात करेंगे फोर्टीन पॉइंट एट जीरो का, यानी कि वैल्यूएशन अभी भी इनके बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। बुक वैल्यू की बात करेंगे एक सौ इकसठ रुपये का है। डिविडेंड की बात करेंगे बहुत छोटा सा ये डिविडेंड देते हैं जो कि है केवल पॉइंट थ्री वन परसेंट का। Return on capital employed, return on equity पाँच परसेंट है जो कि बहुत कम दिख रहा है। चूँकि इस कंपनी के अंदर एक टर्न टर्न अराउंड हुआ है तो इस वजह से कुछ खास एक्सपेक्ट मत करना रिटर्न ऑन इक्विटी और return on capital capital employed की वजह से, क्योंकि बहुत बड़ा इन्होंने investment किया है इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ। अगर वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होता है तो उनका सीधा सीधा इसका बेनिफिट Tata motors को ही देखने को मिलेगा। फंडामेंटल्स बहुत गजब के हैं इनके, कंपनी का रिजल्ट्स शानदार आ रहे हैं। इसके साथ साथ ये देखिए Tata motors का स्टॉक का पीई देखो 14 का है, अशोक लेलैंड 28 का है। और अपने जो अगर जो इसके कॉम्पिटिटर हैं, अगर Tata motors के अलावा अलावा अगर सेम सेगमेंट में एप्पल ऑन एप्पल बेसिस पे देखेंगे तो सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर कॉम्पिटिटर मैं मानता हूँ अशोक लेलैंड को मानता हूँ। उसका भी 28 का पी है, यानी कि इससे महंगा है। देखिए कभी भी जो शेयर का महंगाई है वो उसके शेयर के प्राइस से चेक नहीं करते, उसके प्राइस टू अर्निंग रेशियो से चेक करते हैं। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। सेल देखिए यहाँ से मार्च 2023, जून 2023, सितंबर 2023 का सेल देखो एक लाख पाँच हज़ार नौ सौ बत्तीस करोड़, एक लाख दो हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ और वापस से एक लाख पाँच हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ का सितंबर क्वार्टर में बढ़िया सेल आई। एक्सपेंडिचर देखो इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकसठ करोड़ का इनका एक्सपेंडिचर भी आया और लास्ट क्वार्टर से एक्सपेंडिचर ज़्यादा आ गया। तो मेरे मित्रों आप ये देखो लास्ट क्वार्टर से आपको इसका एक्सपेंडिचर भले ही ज़्यादा लग रहा हो, पर जी हाँ नेट प्रॉफिट इन्होंने ताबड़तोड़ तरीके से रिजल्ट शानदार पेश किए हैं। तीन हज़ार तीन सौ एक करोड़ से तीन हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़। शानदार दिख रहा है कि नहीं दिख रहा आपको? लास्ट क्वार्टर से बढ़िया रिजल्ट आया है इसका। अर्निंग पर शेयर देखो 9.64 से 11.33, अर्निंग पर अर्निंग पर शेयर भी इनका शानदार रहा है। तो भाई साहब इसी तरीके के रिजल्ट आए तो ये कुछ तो बड़ा कर देंगे, कुछ तो बड़ा कर देंगे। शेयर कैपिटल देखो सात सौ छाछठ करोड़ की है। रिजर्व्स में देखिए कंटिन्यूसली पैसा इंक्रीज हो रहा है, चवालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ से बावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ के इनके रिजर्व्स आए हैं। बोरोविंग्स देखो इसमें, बोरोविंग्स भी कम हुई है और देखिए न केवल कम हुई है बल्कि लॉन्ग टर्म बोरोविंग जहाँ अट्ठासी हज़ार छः सौ छियानवे, अट्ठासी हज़ार छः सौ छियानवे करोड़ के लास्ट क्वार्टर में थे, अस्सी हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ के इस क्वार्टर में आए। आठ हज़ार करोड़ के आसपास की इनकी लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स कम हो गई। साथ ही साथ हालांकि शॉर्ट टर्म बोरोविंग्स दो हज़ार करोड़ के आसपास से ऊपर बढ़ गई है, जो कि कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि शॉर्ट टर्म बोरोविंग्स का तो कंपनी के ऊपर बनी ही रहनी चाहिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में पेमेंट हो जाएगा इसका। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं नेट कैश फ्लो निगेटिव आया है मार्च 2023 में। डेटर डेज की बात करेंगे 16 से 17 दिन के हो गए। किसी भी कंपनी के अगर आपको डेटर डेज बयालीस चौबीस दिन से कम मिल जाए तो समझ लेना कंपनी बहुत धमाकेदार है। अब देखिए अगर मैं प्रमोटर की होल्डिंग की बात करूं तो 46.39 परसेंट से 46.38 परसेंट के प्रमोटर्स की इसकी होल्डिंग हो गई, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 0.01 परसेंट से कम हो गई। तो इस इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि बहुत माइन्यूट सा स्टेक प्रमोटर ने कम किया है। एफ I I की बात करेंगे 17.72 परसेंट से 18.40 परसेंट, प्रमोटर ने इतना ज़्यादा कम किया नहीं जितना एफ I I ने खरीद लिया। डी I S की बात करेंगे तो डी I S ने पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट से डी I S ने भी स्टेक थोड़ा सा हल्का सा खाली किया है, गवर्नमेंट का भी थोड़ा सा स्टेक है, पब्लिक ने भी थोड़ा सा स्टेक खाली किया है 18.38 परसेंट से 17.70 परसेंट। पब्लिक तो भाई साहब बरसाती मेढक होते हैं, उन्हें जहाँ रिटर्न दिखता है वो वहाँ पहुँच जाते हैं और इसीलिए कहते हैं लॉन्ग टर्म में पब्लिक कभी कमा ही नहीं पाती है। पर जो ये नए भारत का जो अब इन्वेस्टर आया है, ये एटलीस्ट मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे व्हाट्सएप पे भी मैसेजेस वगैरह आते हैं, तो मैं देखता हूँ कि अब जो मार्केट है, जितना भी शेयर मार्केट गिरता है तो लोग एक बार खरीदने का कोशिश करते हैं रादर देन की बेचने का। ऑल इन ऑल अगर मैं Tata Motors से बात करूंगा, return on capital employ, return on equity definitely कम है, चूंकि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से ये बिलोंग करते हैं तो उसकी वजह से वो जस्टिफाई करता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ साथ कंपनी छोटा सा डिविडेंड भी देती है, ये भी ठीक है। कंपनी का प्रमोटर की होल्डिंग कंपनी के पास ठीक है, एफ I I का स्टेक बढ़ रहा है, रिटर्न और इसके साथ साथ डेटर डेज की बात करेंगे वो भी बेहतरीन है। लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स में थोड़ी सी कमी देखी गई है जो कि अच्छी चीज़ है। रिजर्व एंड सरप्लस में पैसा बढ़ रहा है जो कि अच्छी चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें Tata motors को बेहतरीन बना रही हैं, तो ऐसा इसी वजह से ऐसा लगता है कि आने वाले समय में ये कुछ अच्छा काम कर सकते हैं। मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। ऑल इन ऑल बहुत बेहतरीन कंपनी है, बहुत बढ़िया, धन्यवाद।